हाई दिस इस मनीशा सिंग स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल पर फ्रेंड्स आसा करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे और एक्जाम्स के प्रिप्रेशन भी आपके बहुत अच्छे वे में चल रहे होगे तो आई हूँ लेकर आप स स्टाफ की भरती 2024 की रिगार्डिंग फ्रेंस देखिए IPR जो होता है इंस्टिट्यूट प्लाज्मा रिसर्च यह सेंट्रल गवर्मेंट के अंतरगत एक इंस्टिट्यूट संस्थान है जिसमें आपको ग्रूप C की पोश्ट निकली है MTS के लिए जिसके लिए औल इंडि स्टाफ के भरती आहिए जिसके लिए अपलाई जो होगा ना ओनलाइन होगा और और अल्रीडी अस्टार्ट हो चुका है यह 29 जुलाइन से फॉर्म भी ओनलाइन होना स्टाच हो चुका है और अन्तिमति थी यानि लास्ट डेट जो रहेगी 27 अगस यानि 27 अगस तक निसका लास्ट डेट रहेगा आप फॉर्म अप्लाई करते वक्त कुछ फी भी लिया जाता है उनलाई तो आईए उसके चार्जेस को बता दू देखिए जेनरल OVC और EWC 200 यानी की 200 रुपया लिया जाता है वही पर अगर आप पर CST candidate है या फिर आप female candidate है तो आपसे कोई चार्जेस नहीं लिये जाएंगे तो यह बहुत अच्छी बात है और देखिए जेनरल OVC और EWC से बिना जादा नहीं बस 200 रुपया लिया जा रहा है अब जानेंगे हम की इसकी उम्र सिमा यानी की एज लिमिट क्या रहेगा ले और आपके उम्र की गनना की जाएगी उम्र आपका 18 वर्स से 30 वर्स यानी की 18 to 30 यह रहेगा और एज यू आल नो कि सेंट्रल गवर्मेंट की जो भी वेकेंसी जाती उसमें कुछ उम्र में यानी एज में रिलाक्सेशन मिलता है आप पर एज के लिए जो 30 यह नहीं उसके के लिए तो OBC को मिल जाएगा 3 years का और SCST को 5 years का मतलब कि OBC के लिए आपका maximum age है 33 वर्स और SCST के लिए 35 यानी 35 years अब यह सारी तो basic details ही तो most important thing कि आपका eligibility जो decide होता है ना qualification के according होता है तो qualification क्या required है देखिए आप जैसा कि आपको पता है mostly सारे जगों पर MTS जो होता है ना multitasking stuff इसके लिए सिर्फ और सिर्फ 10th pass out candidate अपलाई कर सकते हैं लेकिन यहाँ पर एक चीज है first time मैंने यह देखा है कि इसमें MTS की भरती है बट qualification जो याना graduation कर रहेगा तो जो भी graduate candidates है चाहे वो arts stream के हो science के हो या फिर अगर आपने commerce लिया है बस आपने graduation कर रखा है certificate है तो आप apply कर सकते हो यहाँ पर percentage का कोई issue नहीं रहने वाला है चलिए आगे बता देती हूँ कि इस post के regarding selection process क्या होगा means कि किनकी ने stage से pass करने के बाद ना आपका यहाँ पर selection हो पाएगा देखिए फ्रेंड्स आपका बस simple सा selection process है यह दोनों तो बस नॉर्मल है आपका समझो कि आपने exam पास किया तो आपका selection हो गया पैले stage पर written exam होता है आपका उसके बाद dv यानि कि अब देखो written exam आपका ले लिया सरकार अब बहुत सारे बच्चे उसमें छट गया होंगे और जो बचेंगे उनका भी तो चैन करना है आगे तभी तो जितना seat बचा उसके according candidate आप आएंगे तो इसके लिए क्या होता है आप जब form apply करते हो तो अपने बारे में आप जानकारी देते हो तो उसी के ताथ आपका documents verify किया जाता है कि क्या जो आपने यहाँ पर document provide किया वो सही है या नहीं है उसके बाद basic सा एक medical test होगा फिर जाके आपको joining later दे दी जाएगी तो चलिए फिलहाल अभी हम लोग जो written exam है जैसा कि आपको पता है कि single stage समझो कि selection process है तो written exam का क्या pattern है क्या exam online होगा क्या offline होगा तो यह सारी चीज़े मैं आभी आपको clear कर ही देती हूँ तो objective प्लस descriptive दोनों रहेगा मतलब कि OMR seat पर भी परिक्षा होगे और लिखना भी होगा answer आगे मैं इसके बारे में detail बताऊंगे लेकिन हाँ अगर आप इसका official notification डाउलोड करना चाहते हैं इसका online जो आप करेंगे website official क्या है दोनों चीज़े ना आपको मिल जाएगी मेरे telegram पर और telegram जो है उसका link description box में provider है तो जाएए वहाँ पर भी follow कर लीजिए चलिए फिलहाल बता देती हूं कि इसका notification में clearly बताये गया कि दो तरह से परिक्षा होगी same day होगा एक ही दिन जाओगे तो पहले objective होगा फिर descriptive यानि लिखित परिक्षा होगा विश्त्रित जो लेख पहला subject general awareness यानि कि आपका समाने अध्यान से पुछा जाएगा general English से पुछा जाएगा और उसके बाद elementary maths and computer and reasoning last ये आपका fourth subject में computer and reasoning है तो ये चारो भी से generally जो आप SSC का त्यारी करे होंगे railway का त्यारी करे होंगे railway में तो English नहीं पुछता है SSC वाले बच्चे जो त्यारी क समझे कि आपका MTS का सेम ही syllabus रहेगा ठीक है अब रही बात की descriptive paper में आपसे क्या रहेगा तो question related to writing, correspondence, skill and translation मतलब कि ये देखे आपको letter लिखना होगा, essay लिखना होगा और साथ के साथ में आपको translation यानि अनुवाद करना होगा Hindi to English या फिर English to Hindi I hope आप ये चेस समझ पा रहे हों पर exam में qualify करने के बाद क्या होगा आपका document judge किया जाएगा फिर basic medical उसके joining letter दे दिया जाएगा जैसा कि आपको पता है कि all India के candidate इसके लिए form भर सकते हैं तो उसके बाद main point यात है कि आपका job location क्या होगा आगे में बताऊंगे लेकिन उससे पहले जान लेते हैं कि salary क्या मिले जाइनिंग के बाद salary आपके starting में 18,000 प्लस HR यानि कि 18,000 रुपया साथ के साथ housing rent allowance मतलब कि आपका जो घर का मकान का किराया होगा ना 18,000 के बाद आपके मकान का किराया भी आपको दिया जाएगा तो 18,000 तो आपका salary होगा आप जो मकान का किराया होगा तो मान के चलिए ना कि आपका salary सुरुवात में पचीस से 30,000 के बीच में रहेगा और वही salary बाद ने बढ़ा के आपका 70,000 कर दिया जाएगा इंस्टिट आपका central government के अंतर गताता है और यह आपका जो IPR यानि Institute of Plasma Research यह situated है आपका असम में तो जोब के जोगी लोकेशन होगी अब जैसा कि IPR में ही जोब करना है और IPR situated है आपका असम में तो आपकी जोब रहेगी असम स्टेट के अंदर असम एक बहुत अच्छा स्टेट है इंडिया का तो अपरचुनिटी बहुत अच्छी है और हाँ टोटल पोस्ट भी आपको बता देती हूं जाते जाते देखिए टोटल 27 पोस्ट है अब बहुत सारे बच्चों का कंसर्ण यह होता है कि बस 27 पोस्ट के लिए क्यों बता र करेंगे तो उनके लिए मैंने सारी जानकारी दे दी है आई होप कि आपका सारा डाउट्स एंड कंसर्ण कियर हो गाँगे अब भी कुछ है कुछ पूछना है तो कमेंट करके अपने डाउट को क्लियर कर लेना और हाँ वीडियो अच्छी लगी हो यूसफूल लगी हो तो लाइक कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ भी सेर कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आल पर सेट करके जाना आप ताकि सारी नई जौब की अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंच सके तो मिलोंगे फिर से किसी गवर्मेंट जौब की बाइ टेक केर